आज मैं एक कैन का डिकोपाच करूँगी इसके लिए मैंने एक गुलाब जामुन का पुराना डिबबा लिया है इसको सबसे पहले वाइट पेइंट करेंगी इसके लिए मैंने जेसो बनाया है जेसो जिसको प्लास्टर ऑफ पैरिस, वाइट पूटी, बेबी पॉडर या इस इन भाग फेविकॉल डाला है और एक भाग वाइट एक्रिलिक कलर इन तीनों को अच्छी तरसे मिलाने के बाद एक अच्छा गूल तयार कर लेंगे अगर ये थोड़ा थिक रहता है तो हम इसमें थोड़ा पानी भी डाल सकते हैं तो ये मिश्रन तयार है इसके बाद हम इ अच्छी तरसे ये डिजाइन भी उबर कर आता है तो पहला कोट जब सूख जाए दूसरा कोट भी हम लगा लेते हैं तो ये दूसरा कोट है और जो पहले जो कैन की गंदगी थी वो कुछ नहीं दीखेगा ये बिलकुल वाइट हो गया है सूखने के बाद अब हम इसमें ट ये फूल का कौन सा डिजाइन कहां पर लगेगा या कितना बड़ा चाहिए वो फिक्स कर लेते हैं पहले से अब इसे काटने के पहले सबसे पहले जो टीशू पेपर के पीछे में एक या दो वाइट पेपर रहता है उसे बहुत ही साफधानी से हम इसे निकाल लेंगे इस तरह से हम बिल्कुल धीरे धीरे निकाल लेते हैं निकालने के बाद अब ये डिजाइन हमारे हाथ में आ गया है तो अब इस डिजाइन को अब हम काटेंगे अब चाहिए तो कैची से भी काट सकते हैं लेकिन इस तरह से पेइंट ब्रश को अगर हम पानी में भिगोने के ब से कट जाता है और इस तरह से काटा हुआ डिजाइन जब हम कैन में छिपकाते हैं तो बिल्कुल अच्छा फीनिश आता है कैंची से काटने से उतना अच्छा फीनिश आता नहीं है अगर इस तरह से करेंगे तो अच्छा फीनिश आता है तो अब धीरे धीरे इस तरह से हम इसे डिजाइन को निकाल लेते हैं और अब कैन में लगाएंगे तो इसे लगाने के लिए अब हमें ग्लू चाहिए तो फेविकॉल ले लेते हैं मैंने ये दो ढखकन फेविकॉल पहले से ले करके रख लिया है और इसमें एक ढखकन पानी लगा लेंगे और इसे अच्छी तरह से मिलाएंगे इस तरह से ये ग्लू तयार कर लेंगे इसे मॉट पोच भी कहते हैं इस तरह से जब ग्लू तयार हो जाए तो अब हम जहां डिजाइन हमें चिपकाना है वहाँ पर अच्छी तरह से ये फेविकॉल का लिक्वीड हम अच्छी तरह से लगा लेते हैं और अब इस डिजाइन को धीरे-दीरे इसमें रखेंगे बिलकुल सावधानी से रखेंगे नहीं तो हो सकता है कि इसमें बीच-बीच में हावा घुस जाए या जो टिशू पेपर वह फट जाए और एक प्लास्टिक ले करके उसको धीरे-दीरे हमसे चिपकाएंगे या फ प्लास्टिक या एक फ्लाट ब्रश की मदद से हमसे धीरे-दीरे चिपका देंगे बिल्कुल सावधानी से करना है टीशू पेपर बहुत ही सॉफ्ट होता है तो ये फट सकता है और ग्लू बहुत ज़्यादा डालना भी नहीं है ग्लू ज़्यादा होने से भी ये फट जाएगा अब इस तरह से होने के बाद हम इसे सूखनी छोड देंगे सूखनी के बाद ये इस तरह से लगता है सूख जाने के बाद एक या दो कोट हम इसमें mod pod फिर से लगाएंगे और इसे सूखने के लिए छोड़ देंगे और इस तरह से हमारी ये can तयार हो जाता है जब ये सूख जाएगा तो ये तयार है आप चाहे तो इस तरह से भी इसे यूज़ कर सकते हैं मैंने यहाँ वार्निश भी लिया है और एक कोट वार्निश भी मैं यहाँ लगाऊंगे वार्निश से ये बिल्कुल water resistant हो जाता है अगर पानी इसमें अगर छीटा अगर कुछ पढ़ जाए तो भी इसका जो tissue paper है ये कोई बुरे आसर नहीं पढ़ता है इस पर तो ये बहुत strong रहता है इस तरह से ये वार्निश भी कर लेने के बाद इसे सुखा लेंगे सुख जाने के बाद ये can बिल्कुल सुन्दर और ये देखिए मैंने इसे planter के रूप में इसे use किया है ये जो ice cream के जो boxes रहते हैं इसको हटा के रख देते हैं और इस तरह से ये छोटा ice cream box है इसको भी मैंने और दूसरा जो बड़ा वला है इसे भी मैंने decoupage किया है ये दूसरे design से इसे मैंने organizer के रूप में इसे use किया है और बड़े वाले को knife holder के रूप में उप्यूग किया है इसके साथ ही मैंने एक plastic glass को भी decoupage किया है जो green color में है और इसे भी मैंने planter की तरह उप्यूग किया है तो आप भी इसे घर में try कर सकते हैं ये बिल्कुल आसान है और हर कोई कर सकता है